Hello everyone, Ramratan study YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज है 12 अप्रैल और हम डिस्कस करने वाले हैं आज के यानी कि 12 अप्रैल के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि Current Affairs के क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो चलिए हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, बढ़ते हैं अपने सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। तो सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है हमारा, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम शुरू किया है? तो दोस्तों वो किया है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए। तो यहाँ पर दिया गया है, केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने 10 अप्रैल को अरुणाचल प्रदेश के अंजा जिले के सीमावर्ती गांव में वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम का शुभारंभ किया है। कार्यक्रम के तहत अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश राज्यों और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेशों में उत्तरी सीमा से लगे 19 जिलों के 46 ब्लॉकों में 2967 गांव की विकास के लिए पहचान की गई है, ठीक है दोस्तों। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑरलियंस मास्टर्स 2023 पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो ये दोस्तों जीता है प्रियांशु रजावत ने। प्रियांशु रजावत ने दोस्तों ऑरलियंस मास्टर्स 2023 पुरुष एकल खिताब को जीता है, ठीक है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, status of tigers report के अनुसार भारत में कुल बाघों की संख्या कितनी है? तो वो दोस्तों है तीन हज़ार एक सौ सड़सठ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, पीएम नरेंद्र मोदी ने प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे होने पर स्टेटस ऑफ टाइगर्स 2022 रिपोर्ट जारी की है। पीएम मोदी ने इस मौके पर international big big cat alliance अमृतकाल का टाइगर विजन भी जारी किया है, ठीक है दोस्तों। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, केंद्रीय विदेश मंत्री किस देश की यात्रा पर हैं? तो दोस्तों वो है युगांडा और मोजाम्बिक देश की यात्रा पर हैं। कौन? केंद्रीय विदेश मंत्री, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, केंद्रीय विदेश मंत्री कौन है अपने? एस जयशंकर। एस जयशंकर जी जो हैं केंद्रीय विदेश मंत्री, ये अफ्रीकी की युगांडा और मोजाम्बिक की 10 से 15 अप्रैल 2023 तक यात्रा पर है, ठीक है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, Bharat Bangladesh Japan Bharat के किस राज्य में कनेक्टिविटी बैठक आयोजित करेंगे? तो वो दोस्तों करेंगे त्रिपुरा में, ठीक है, त्रिपुरा में करेंगे आयोजित। तो यहाँ पर देखिए, बांग्लादेश, भारत और जापान 11 एवं 12 अप्रैल को भारत के त्रिपुरा में एक कनेक्टिविटी इवेंट आयोजित करने के लिए तैयार हैं। इस इवेंट का उद्देश्य कनेक्टिविटी पहलुओं की खोज करना और क्षेत्र की वाणिज्य क्षमता का उपयोग करना है, ठीक है।
अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दोस्तों दस अप्रैल को। दस अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, विश्व होम्योपैथी दिवस होम्योपैथी के संस्थापक doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann की जयंती के उपलक्ष्य में 10 अप्रैल को मनाया जाता है। सैमुअल हैनीमैन का जन्म 10 अप्रैल 1755 में पेरिस में हुआ था और वह एक प्रसिद्ध चिकित्सक और विद्वान थे, ठीक है। इन्होंने होम्योपैथी के मौलिक सिद्धांत की खोज की, जिसे लाइक क्योर लाइक के रूप में जाना जाता है, ठीक है दोस्तों। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र कहाँ पर बना है? तो ये बना है दोस्तों महाराजगंज, यानी कि यूपी में बना है, ठीक है, ठीक है, यूपी में बना है। तो यहाँ पर देखिए, गिद्धों की तेजी से विलुप्त हो रही प्रजाति को संरक्षित करने के लिए विश्व का पहला जटायु एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में स्थापित किया गया है और उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में जयती संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र की स्थापना भी की जा चुकी है, ठीक है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, निम्न में से कौन सा राज्य फूड कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन करेगा? तो ये दोस्तों करेगा तेलंगाना राज्य। तेलंगाना राज्य जो है ये फूड कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन करेगा, ठीक है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार 2023 किसे प्राप्त हुआ है? तो वो दोस्तों प्राप्त हुआ है सी आर राव को, ठीक है। सी आर राव को अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार 2023 प्राप्त हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार को सांख्यिकी का नोबेल पुरस्कार माना जाता है। 2023 में यह भारतीय अमेरिकी सांख्यिकी विद कल्याणम पुरी राधा कृष्ण राव को प्राप्त हुआ था, ठीक है। और इस पुरस्कार की जो स्थापना है दोस्तों वो हुई थी 2016 में और इसके बाद से यह हर दो वर्ष में प्रदान किया जाता है, ठीक है। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व वैक्सीन वैक्सीन कांग्रेस 2023 में किसके द्वारा वैक्सीन इंडस्ट्री एक्सीलेंस यानी कि वी आई ई पुरस्कार जीता गया है? तो वो दोस्तों जीता गया है भारत और भारत बायोटेक ने, ठीक है, भारत बायोटेक ने जीता है। तो दोस्तों ये तो रहे आज के यानी कि 12 अप्रैल के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।